किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए चुनाव एक त्यौहार की तरह होते हैं, लेकिन ये त्यौहार बेहतर तभी बन पाते हैं क्योंकि चुनाव आयोग काम करता है और वो Model Code of Conduct जैसी व्यवस्थाएं करता है। दोस्तों, मेरा नाम है Sandeep और आज हम बात करने वाले हैं Model Code of Conduct या आदर्श आचार संहिता के बारे में। जानते हैं कि ये होता क्या है, क्यों जरूरी है। हम सबने cricket देखा होगा। अब मानिए कि cricket में कुछ नियम ही ना हो, किसी भी boundary को छक्का declare किया जाए, किसी तरह से अलग-अलग अजीब तरीके के नियम हों और टीमें नियम पालन ना करें, तो क्या हम game एंजॉय कर पाएंगे? शायद नहीं। वैसे ही जब चुनाव होते हैं, पक्ष और विपक्ष आपस में चुनाव लड़ते हैं, सत्ताधारी दल और उसके beyond जो लोग होते हैं, लेकिन वहाँ पे चुनाव आयोग कुछ आदर्श नियमों की व्यवस्था करता है, guidelines की व्यवस्था करता है, जो जितने भी दल हैं उनको पालन करना चाहिए और करते हैं, ताकि चुनाव अच्छे से हो पाए और लोकतांत्रिक जो प्रक्रियाएं हैं वो अच्छे से पालन हो पाए। Model Code of Conduct वो guidelines हैं जो Election Commission देता है सत्ताधारी दल या जो भी लोग कॉन्टेस्ट कर रहे होते हैं कि आपको ये पालन करना है। जब भी Election Commission नोटिफिकेशन आउट करता है, उसके बाद Model Code of Conduct लागू हो जाता है और उसके बाद एक पर्टिकुलर वे में जो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको बिहेव करना होता है। ऐतिहासिक तौर पर देखने की कोशिश करें तो Model Code of Conduct का ओरिजिन जो है वो भारत के अनुच्छेद 324 से निकलता है, जो चुनाव आयोग को ये शक्ति देता है कि वो फ्री एंड Fair Election कराए भारत में और उसकी ऊपर जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो निपटाने की कोशिश करें। ऐतिहासिक तौर पे हम देखें तो खासतौर पे केरला का जो 1960 का इलेक्शन था, वहाँ से ये code of conduct की शुरुआत होती है। फिर 1962 में इलेक्शन जो केंद्र में होता है वहाँ भी code of conduct लगाने की कोशिश होती है ताकि नैतिक आधार पे सभी पार्टी समान हो पाएँ, आपस में कॉन्टेस्ट कर पाएँ, एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया बन पाए। इस प्रॉपर तरीके से अगर देखें तो 1991 में टी एन सेशन और उसके बाद वाले दौर में कहीं ना कहीं code of conduct, model code of conduct, election commission का इंपॉर्टेंस बढ़ता है और चीज़ें थोड़ी बेहतर होने लग जाती हैं। उसके बाद Election Commission एक बेहतरीन पावरफुल इंस्टीट्यूशन के तौर पे भी निकल के आता है, वो भी हम अगर Election Commission की हिस्ट्री कभी पढ़ेंगे तो वो देखने की कोशिश करेंगे। तो ये ऐतिहासिक और संवैधानिक तौर पे हम देखने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहां से ये निकल के आता। अब जानने की कोशिश करते हैं कि Model Code of Conduct में क्या-क्या होता है। कंडक्ट वैसे तो guidelines हैं कि भाई आपको ये चीज़ें फॉलो करना है, जैसे किसी एग्जाम में आप बैठते हैं वहाँ guidelines होती हैं, किसी cricket खेलते हैं वहाँ भी guidelines होती हैं, तो हर जगह guidelines होती हैं। वैसी ही एक guidelines है चुनाव आयोग जो जारी करता है, जो भी चुनाव दल लड़ रहे होते हैं उनके बारे में। अब इसमें चार पांच बातें होती हैं। पहला, ये कुछ चीज़ें प्रोहिबिट करता है, ये कुछ चीज़ों को लेकर मना करता है कि जब भी आप चुनाव में जाएंगे क्या नहीं करेंगे उसके बारे में बताता है। तो क्या-क्या नहीं करेंगे वो बता देता हूँ। जाति और धर्म के नाम पे वोट नहीं मांगेंगे, ये सीधे सीधे मना किया हुआ है। इंडियन सुप्रीम कोर्ट के केसेस भी हैं, चाहे इंदिरा साहनी जजमेंट हो गया और भी जजमेंट होंगे, जो एस आर बोम्मई जजमेंट खासतौर पे इसके लिए रिलेवेंट है, तो वहाँ पे भी कास्ट और रिलीजन के नाम पे वोट मांगने को लेके सीधे सीधे मना ही है Model Code of Conduct में। दूसरा पॉइंट है कि ये हेट स्पीच को मना करता है कि आपको किसी धर्म, किसी कास्ट को लेके जो नफरती भाषण है उस पर यह मना करता है कि वो आपको नहीं करना है। तीसरा बात जो आपको मना करता है, जो बहुत लोग भूल जाते हैं, वो है कि पर्सनल अटैक नहीं करने।
आप चुनाव लड़ रहे हैं क्योंकि आपके पास कुछ नीतियां हैं, कोई विपक्ष है, कोई पक्ष है, सबके पास अपनी अपनी नीतियां हैं। कोई अपने घर के लिए चुनाव नहीं लड़ रहा है कि भाई मेरा इससे व्यक्तिगत मसला है, कुछ राजनीतिक मसले हैं जहां पे आप चुनाव लड़ रहे हैं। तो जिन बातों पे डिबेट होनी चाहिए वो राजनीतिक मुद्दे होने चाहिए। आपने काम क्या किया है, काम क्या नहीं किया, आपके मैनिफेस्टो में क्या है, आपकी सरकार, आपकी विचारधारा, उस पर डिबेट कीजिए, व्यक्तिगत हमले नहीं करना है। तो guideline में ये हो गया, ये चीज़ें मना करता है। दूसरा पॉइंट जो है ये मीटिंग और प्रोसेशन के बारे में बोलता है कि आप मीटिंग कैसे करेंगे, आप जुलूस कैसे निकालेंगे, उसके बारे में बताता है कि देखो जब भी आप मीटिंग करेंगे, क्योंकि सभी पार्टी मीटिंग करना चाहेंगे तो क्लासेस हो सकते हैं, तो उसके लिए जब भी आप मीटिंग करेंगे आप इन्फॉर्म करेंगे जो भी वहाँ पे सिस्टम है उससे परमिशन लेने का, उसकी व्यवस्था करने का, और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सभी लोगों को फेयर तरीके से स्पेसेस डिस्ट्रीब्यूट हों, सभी लोग अपनी रैलियां कर पाएँ, जुलूस निकाल पाएँ, और जुलूस निकालने के लिए भी अलग अलग प्रोविजंस किए हैं। तो ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात हो गई कि जो सत्ताधारी दल हैं उनके लिए कुछ guidelines इन्होंने जारी की हैं। जो सत्ताधारी दल हैं उनके पास ऑफिशियल्स भी हैं, बहुत सारी चीज़ें उनके पास होती है, तो उनके ऊपर एक एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। तो ये सत्ताधारी दल को तीन चार चीज़ें मना करता है। पहला है कि जो भी सत्ताधारी दल है, जो मेन लीडर्स हैं, वो इलेक्शन विजिट और ऑफिशियल विजिट को मिक्स नहीं करेंगे। जैसे आप कहीं ऑफिशियल विजिट पे जा रहे हैं, आप सोचे कि इलेक्शन रैली भी कर लें, तो ये नहीं करना है। दोनों को आपको अलग अलग तरीके से करना है। इलेक्शन के लिए अलग जाइए, ऑफिशियल के लिए अलग जाइए, और दोनों में खर्च को भी लेके वो होना है। दूसरा है कि जो ऑफिशियल आपके व्हीकल्स हैं या ऑफिशियल वाले पब्लिक प्रॉपर्टीज़ हैं, उनका यूज़ नहीं करना है आपको। जो ऑफिशियल आपका है उसको यूज़ नहीं करना, चाहे व्हीकल्स हो गया या पब्लिक पैसा हो गया, उसका यूज़ नहीं करना है इलेक्शन में और बाकी जगह पे, ये आपको ध्यान रखना है। तीसरा बात आपको एक और ये बताते हैं कि जब भी Model Code of Conduct लागू होता है, जैसे नोटिफिकेशन Election Commission का आता है, Model Code of Conduct लागू हो जाता है। अब उस दौरान पे आपको कोई नई स्कीम नहीं निकालनी है, कुछ भी अपने सत्ता का इस्तेमाल करके जनता को लुभाने के लिए कोई भी ऐसा काम नहीं करना कि कोई स्कीम निकाल दी पैसे को लेके, कुछ चीज़ों को लेके, तो ये चीज़ें मना करता है। तो चौथी बात ये करता है इलेक्शन मैनिफेस्टो के बारे में कि आपके इलेक्शन मैनिफेस्टो में क्या-क्या होना चाहिए। तो ये बोलता है कि इलेक्शन मैनिफेस्टो में कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो आइडियल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है उनके खिलाफ हो, चाहे वो सोशलिज्म है, सेकुलरिज्म है, डेमोक्रेसी है, या जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके खिलाफ बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं होनी चाहिए। दूसरा ये बोलता है कि जो भी प्रोमिसेस आप कर रहे हैं वो रेशनल प्रोमिसेस होने चाहिए। ये प्रॉमिस नहीं होना चाहिए कि हम आपको मार्स पे ले जाएंगे, सबको पचास-पचास लाख रुपए मिल जाएंगे, वो सब प्रोमिसेस ना करें जो आप पूरे ना कर पाएँ, उनका एक रेशनल होना चाहिए। तीसरी बात ये बोलता है कि कुछ भी जो इलेक्शन मैनिफेस्टो में आपने प्रॉमिस करा है वो रेशनल होना चाहिए और पब्लिक जो मनी है, जो फाइनेंशियल वायबिलिटी होनी चाहिए कि फाइनेंशियल तौर पे ये ना हो कि आप ऐसा प्रॉमिस कर दें कि कल देश की स्टेबिलिटी ही खतरे में आ जाए। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। फिर मैनिफेस्टो को लेके जो आरपीए उन्नीस सौ इक्यावन है उसमें भी कुछ नियम है, वो भी आपको पालन करने हैं। अब जो बड़े डिबेट्स हैं वो आते हैं। एक बड़ा सवाल होता है कि क्या ये लीगली बाइंडिंग है? तो जवाब है नहीं, ये लीगली बाइंडिंग नहीं है, क्योंकि कानूनी रूप से जो शक्तियां Election Commission इस्तेमाल कर रहा है वो आर्टिकल 324 से, आरपीए से और जगह से यूज कर रहा है, लेकिन डायरेक्ट इसके लिए कोई नियम नहीं है। अब इसमें लोग अलग-अलग डिबेट करते हैं कि क्या इसके लिए नियम लाए जाने चाहिए, क्या इसको इन्फोर्सेबल बनाना चाहिए, ज़्यादा कानूनी तौर पे इसको मजबूत बनाना चाहिए।
बहुत लोगों का कहना है कि कानूनी रूप से जब ये मजबूत होगा तो बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, लेकिन Election Commission का कहना है कि इसको कानूनी रूप से बहुत ज़्यादा इन्फोर्स करने में दिक्कत है। पहला दिक्कत है कि Election Commission के साथ जो पार अभी लाई करती हैं वो किसी को नोटिस देता है, उनको मना करता है, वो खत्म हो जाएगी। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट का जो प्रोसेस है वो स्लो है। इलेक्शन कभी भी 50-60 दिन में हो जाता है और उसके बाद अगर जजमेंट आता है तो चीज़ें मीनिंगलेस हो जाती हैं। तो इस वजह से भी Election Commission का ये अपोजिशन है कि उसको इसी तरह से रखते हैं। और एक और जो चैलेंजेस हैं इसमें की हैं कि हेट स्पीच चल रही है, कास्ट और रिलीजन के नाम पे लोग वोट मांगते हैं, मैनिफेस्टो में भी पर्सनल अटैक्स भी करते हैं, तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन ओवरऑल आपको इसको एथिकल डोमेन में देखना है। जब भी हम Model Code of Conduct की बात करते हैं, वो लीगल डोमेन से ज़्यादा <clears throat> एथिकल डोमेन का सवाल है कि नैतिकता के बारे में सवाल है। जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे नेशनल पार्टीज हैं, चाहे बस जितनी भी पार्टीज हैं, उन सब के ऊपर एक नैतिक का दबाव बनता है कि किसी के खिलाफ, और ये बहुत इफेक्टिव है। जब भी हम पॉलिटिकल डेमोक्रेसी की बातें कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि कानून बन जाएगा तो चीज़ें हो जाएंगी। भारत में दहेज के खिलाफ कानून है, भारत में डोमेस्टिक वायलेंस के खिलाफ कानून है, भारत में बहुत सारी चीज़ों के खिलाफ कानून है, लेकिन क्या वास्तव में उनको हम कर्ब करने में बहुत बेहतर कर पाए हैं? तो हर जगह कानून चीज़ों का सोल्यूशन नहीं होता। बहुत बार जो मोरल बर्डन होता है खासतौर पे पॉलिटिकल पार्टीज के, और ये इफेक्टिव है कि Election Commission किसी को भी नोटिस देता है कि आपने एक ज़्यादा बोल दिया, हेट स्पीच दे दी या कुछ दे दिया, तो उससे उसका फ़र्क पड़ता है। वो इमेज पे भी फ़र्क पड़ता है, नैतिकता पे फ़र्क पड़ता है। बहुत कम लोगों को याद होगा कि एक आईएएस थे 2004 के आसपास, डिप्टी पीएम थे अडल आडवाणी जी, वो कहीं स्पीच दे रहे थे और किसी आईएएस ने उनको रोक दिया था। तो ऐसे एग्जाम्पल सेट होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ में, और पॉलिटिकल पार्टीज़ में खासतौर पे इंडिया में जब भी डेमोक्रेसी में हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो मोरालिटी और नैतिकता की उम्मीद हमें रखनी चाहिए। तो ये है Model Code of Conduct, उसमें क्या बातें होती हैं, क्यों इन्फोर्सेबल नहीं है, क्या इन्फोर्सेबल होना सही है, उसके ऊपर डिबेट में जो बातें करनी थी वो हमने कर ली। आपको और भी विषयों पर अगर जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके बताइए। ऐसे ही देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।